कि नमस्कार मैं हूँ आपके साथ श्रका ठाकूर हमारी खास प्रोग्राम क्या गयते हैं नरींद्र मूदी में आज आपको सुनवाएंगे पिए मूदी का वो यतिहासिक भाषन जो उन्होंने 11 जूं 2013 को गुजरात की गांधी नगर भी दिया मूदी जी ने अपने भाषन में कहा कि अगर महात्मा गांधी को हम समझ ले तो एन्वार्मेंट प्रोटेक्शन के जो जवाब विश्व तलाश्रा है वो गांधी जी की हर बात से मिल जाते हैं और आज भी परड़ाम देनी की ताकत रखते हैं भाईयो बहनों मैं पूरे कन्विक्शन के साथ कहता हूँ महात्मा गांधी का आर्थिक चिंतन आज भी उतना ही रिलेवन्ट है जितना महात्मा गांधी मौजूद थे तब था ये विश्वास हमारे में होना चाहिए और मात्मा गांधी की हर बात को अगर हम देखेंगे और खास करके ग्रामीन अर्थितन दरके सावन में देखेंगे तो हमें आने वाले कुछ सानों तक तो कुछ दुश्यों को तक तो समुर्दी की और जाने के नए रास्ते तलासले के लिए भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी एक विश्वास होना चाहिए लेकिन जिर के भीतर खुद पर भरोसा नहीं होता है खुद पर विश्वास नहीं होता है वो औरों को भरोसा क्या दे सकते है आज भी हम गाउं में जाएं वहां की बात्चित का दाइरा क्या होता है वर्शा बारिस कब आएगी प्रकृतिक व्यवस्थाएं कैसी चल रही हैं कैसी होगी खेट खलिहान पैड पौधे कितना आत्मिय समंध होता है उसका प्रकृतिक साथ और पुरा विश्व ग्लोबल वार्मिंग से जब जूज रहा है अगर गांधी को हम समझ लें तो ग्लोबल वार्मिंग के भी सारे जवाब एंवार्मिंट प्रोटेक्शन के सारे जवाब गांधी की हर बांद से मिल जाते है जो विश्वत तरास तलास रहा है और इसलिए भाईयो बहनों मैं कहना चाहता हूँ कि हमें वैग्यानिक तरीके से और आधुनिक विग्यान को स्विकार करते हुए गांधी कभी विग्यान के विरोधी नहीं थे गांधी कभी आधुनिकता के विरोधी नहीं थे गांधी कभी परिवर्कन के विरोधी नहीं थे और इसलिए उस महापुरुषे ग्रामीन विकास के लिए हम लोगों का जो मारदर्शिंग किया है वो आज भी उतना शसकत है उतना सामर्थवान है और परणाम देने की पूरी ताकत रखता है लेकिन उसकी पहली शर्त होती है उन बातों पर हमारी आस्था हो मारा भरोसा हो लेकिन अगर निती निर्धारक ही पता नहीं कहां से कहां चल पड़े है तो आप लोगों का क्या होगा मेरे देश के किसानों का क्या होगा मेरे देश के गाउं का क्या होगा उन गरीब अबोल पशुओं का क्या होगा मित्रो चिंता सताती है मित्रो हमारे देश में मनुष्य के लिए भी हेल्थ कार यह भी तो दूर का सपना दिखता है पता नहीं इनसान के लिए हेल्थ कार कब बनेगा उस हेल्थ कार से उसको सेवाएं कब मिलेगी वह आरोग के प्राप्ते क्या करेगा कई नए नए वीचार आते रहते हैं नए नए टेक्नलोग यह वीशेज अभी फाइलों में चल भी रहा है मित्रो आज मुझे गर्व से कहना है कि हमने एक बिड़ा उठाया है और हम कोशिश कर रहे हैं कि हमारे गाउं के अंदर किसानों के पास जो पशु है पशुपालक के जो पशु है उन सब का हम हेल्थ कार बनाएं और हम लगातार मॉनिटर करें अगर हम चाहें कि पशु के आरोगे की परवा न करें जब तक देता रहें दूद निकालते चलें मर जाए तो फिर वो जाने उसका नसीब जाने तो मित्रो स्थित्या बदलती नहीं है और पशु पालक अपना बेटा बिमार हो तो पैसे खर्च करने के लिए चार बार सोचेगा लेकिन अगर पशु बिमार हो तो वो कर्ज करके भी उसको समानले के लिए तयार होता है इतना वो पशु को प्यार करता है मित्रो ये ये जो उसके समस्कारों में है वो एक हमारी बहुत बड़ी पूंजी है उस पूंजी को कैसे आगे लगाया जाए भाईो भेनों हमने पिछले कुछ वर्षों से गुजरात में पशु आरो के मेला ये अभियान चलाया है हजारों की तादात में हमने पशु आरो के मेले किये हैं हमारे देश में बुदकाल में मेले लगते थे लेकिन वो मेले वोट बेंक की राजनीती के लिए लगते थे कर्ज माप करने का मेला लगता था किसानों को कर्ज देने का मेला लगता था क्योंकि देने वाले को मालूम था कि इससे वोट आने वाला है मित्रो वोट के पीछे पागल लोगों ने पता नहीं priority बदल दी मित्रो हम उनकी सेवा करते हैं जो कभी vote देने जाने वाले नहीं है पशू को vote का अधिकार नहीं है लेकिन हमें लगता है कि हिंदुस्तान के अर्थ कंटर को बदलना है तो उस पशू की भी सेवा करनी होगी तब जाकर के देश का भला होगा भले उसको vote का अधिकार नहो या हो हमारे लिए आवशक है मित्रो हम हजारों की तादात पशू आरोगे मेला करते हैं और ये भी कैर करते हैं कि किसी पशू को तीन किलोमेटर से जादा चला करके ले जाना पड़ना पड़े और आधुनिक से आधुनिक पशू आरोगे की चिंता करते हैं पिछलो दिनों हमने हमारे डॉक्टरों को अमरीका स्पेशल ट्रेनिंग के लिए भेजा मित्र यहां आये हुए हैं वो आपको सारी बाते बताएंगे किस विशे में कि पशू के सरजरी के ख्षेत्र में कौन से आधुनिक टेकनलोजी को हम इंट्रोडूश कर सकते हैं और हिंदुस्तान में गुजरात के बेटनरी डॉक्टर पहले हैं जिन को इस प्रकार की ट्रेनिंग करने का हमने प्रयास किया और आज हमने उसको लागो किया में तो आज भी हिंदुस्तान के अनेक जिले ऐसे होंगे जिलों में लेसर टेकनिक से जिसमें रक्त नहीं बहता है लेकिन आपरेशन हो जाता है वो टेकनिक मनुश्य के लिए भी मनुश्य के लिए भी हिंदुस्तान के कई जिलों में नहीं होगी मित्रो गुजरात में हम लोग कोशिश करते हैं कि पशू का आपरेशन बिना रक्त बहे लेसर टेक्नोलोजिस कैसे हो और हम उसको सफलता पुरुव कर रहे हैं मित्रो पशू के आरोग्य के जब चिंता करते हैं तब हमारे यहां आज भी कई परदेश ऐसे हैं कि जहां मनुष्य के नेत्रमणी के आपरेशन के लिए चेरिटेबल ट्रस्ट एंजियोस कैंप लगाते हैं अनेक अनेक राज्यों से वहां डॉक्टर सेवा के लिए जाते हैं हमारे यहां मेरे गाउं में ही हमारे डॉक्टर द्वारकादा, जोशी, डॉक्टर वसंदबाई परीक, डॉक्टर मिहीर जोशी यह बहुत ही डेडिकेटर रहे वो हिंदुस्तान के गरीब गरीब राज्यों में जाते थे नेत्र यग्ये लगाते थे और लोगों के केटरेक ऑपरेशन का काम करते थे सालों तक करते थे, डॉक्टरों को सेवा के लिए ले जाते थे हिंदुस्तान में आज भी कई ऐसे नागरीख होंगे जिनकी आँखों में दिखना बंद हो गया होगा, लेकिन बेचारे को केटरेक ऑपरेशन नसीब नहीं हुआ होगा मित्रों दर्द होता है जब ये सुनते हैं, जानते हैं कि आँचादी के इतने सालों के बाद इनसान को भी इतनी पिड़ा मित्रों दर्द एक बात है लिकिन हमने गुजरात में एक प्रयोग किया और भाईयो बेहनों आपको जानकर के हैरानी होगी आनंद भी होगा, आस्यरे भी होगा गुजरात एक प्रदेश ऐसा है कि जहां पशु के भी नेत्रमणी का ओपरेशन होता है केटल का केट्रेक ओपरेशन होता है हम उसके केट्रेक का ओपरेशन करते हैं कभी कभी हमें पशु बिमार होता है खाना देते हैं तो खाता नहीं है दीरे दीरे दूद कम हो जाता है हम छोटे मोटे प्रयोग करते हैं कुछ खा ले लेकिन पता तक नहीं होता है कि कहीं उसके दांतों में दर्द हो रहा है मित्रो जैसे हमें दर्द होता है हमें दांत में पिड़ा होती है उस केटल को भी दांत में पिड़ा होती है और जब दांत में पिड़ा होती है तो उसकी पूरी दिन्चरिया चरमरा जाती है गुजरात ने मित्रो जब हम केटल कैम करते हैं तो हमारे पशुओं की हम डेंटल ट्रिट्मेंट भी करते हैं हमारे वेटरिनरी डॉक्टरों को डेंटिस्ट के नाते भी काम करते हैं उसके लिए हमें औजार खरीदे हैं सादल लाए हैं और उसके कारण मित्रों परशू को के आरोके की छोटी छोटी चीज़ों को कैसे समाला जाए उस पर हम बल देते हैं और उसका एक परणाम भी होता है और दूसरा इस बार हम जब परशु आरोगे मिला करते थे तो हमने एक और विशे सोचर क्योंकि आपने देखा होगा हर गाओं में दो-चार परशु ऐसे होते हैं जिनको चलने की दिक्कत होती है इनको और्थोपडिक प्रॉब्लम होता है हड़ी तूर गई है कहीं कोई और उसके कारण और फिर मालिक है मार करके दोडाता है बात बनती नहीं कोई तो उसकी चिंता करे भाईयों बहनों इस बार हमने जब पशु आरोग गेमेला लगाया तो उस पशु आरोग गेमेला में हम लोगों ने सारे पशुओं के जो और्थोपडिक प्रॉब्लम थे उसको हमने प्राविटिटी दी और जैसे आपकी हड़ी टूज़ता है हार्टी प्राम थे सुआरी अंदर चलते फिरते करने का संक्रव सर के में इन दिन और काम कर रहे है मित्रो कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि सरकार बनाने का काम सरकार मुटलब क्या देश को एक्ट चाहिए अक्ट तो बहुत बना और भाईयो भेनो एक पशू के समझ में इतनी समयदन जब सिल सरकार होती है तो उसका परड़ाम क्या होता है मित्रा आम तोर पर हमारे जीवन में भी अगर जादा बार आ गई जादा थंड आ गई जादा धूप हो गई जादा बाहर रहा तो हम भी मिमार हो जाते हैं छोटी म में रहना पड़ा तो कोई न कोई बिमारी आ जाती है मित्र इस पशू आरोग के मेला लगातार करने के कारण एक एक पशू को दस-दस साल तक लगातार फॉलोप करने के कारण आज मित्रों मैं बड़े गर्व और आनन के साथ कह सकता हूँ और जीव दया का उत्तम काम इसको मैं कह सकता हूँ कि 122 डिसीज 122 रोग इस लगातार केर करने के कारण हमारे गुजरात में पशूओं को इन 122 रोगों से हमने पूर्णताय मुक्ति पाने में सभलता पाई अगर 122 डिसीज टूटली इरेडिकेट हो जाते हैं आप कल्पना कर सकते हैं तो उस पशू के स्वास्त को कितना लाब हुआ होता हूँ और उसके कारण हमारे केटल्स उनको उनका स्वास्त ठीक होने का सीधा परगाम हमें दूद में मिला है झाल